खून रिस्ता हुआ इन वीडियो में दिखाई दे रहा है, वहां मौझूद लोगों ने मदद की, मदद के लिए आगे आए, रिशफ पंत के लिए पुलिस को बुलाया हरिद्वार के ASP अजै सिंग ने इस हादसे की पूरी डिटेल दी है ASP से बताया कि डिवाइडर से टकराने के बाद गाड़ी पलट गई, पलटने के बाद कार में आग लग गई सुभह 5 बज कर 22 मिनट पर पंत को जबकी आने के बाद यह हादसा हुआ पास से ही गुजर रहे हरियाना रूडवेज के ड्राइवर सुशील कुमार और कंड़क्टर ने पंत की मदद की प्राता पांट बसके 22 मिनट जो टाइम का पता चला था दिल्ली रूड की हाईवे पर रिशप पंजी दिल्ली से आ रहे थे अपने घर की ओर तो वहां डिवाइडर से गाड़ी लड़ने के कारण जो पड़ती थी इसके बाद उसमें आग लग दिया थी वहीं पर हर्याना रूडवेज की बस भी जा रही थी उनके ड्राइवर सुशील को बार इंके द्वारा ततकाल कंड़क्टर के साथ उसमें मदद की गई और 112 को फोन कर गया चुकि नारसन चेक पोस्ट पर हमारी पुलिस वहा रहती वहां पुलिस पहुंचने के बाद उनको एंबुलेंस के माध्यम से जो है नियरवाई हस्पिटल में लाए गया प्रात्मी कुपचार के लिए जहां पर डॉक्टर ने बताया कि खत्रे से बाहर उनको क गर्विश के गाड़ी उनको लाए गया और और वी पिसाथ वो रवाना हुई प्रात्मी जो जानकारी में लिए उस में पता चला है कि जब की लगने के कारण जो मॉर्निंग में रहता इस कारण से जो है गाड़ी अनित्रित होके लड़ गया थी बाकि अन पहल्यों के बाकी अभी तक की जानकारी है उसमें वह शाखुशल है कोई लाइफ त्रेटनिंग इंजरी नहीं है यह सबसे बड़ी बात पुलिस एसेसपी बता रहे हैं जो हम सब के लिए राहत की बात हो सकती है समिर जी बिलकुल कॉंश्यस हैं बात कर रहे हैं और लाइफ पर हैं तो कहीं जादा बेहतर देखा और बता पाएंगे यहां के स्थानिय लोगों ने काफी मदद करने की कोशिश की और जो सीशे थे उसका इंपेक्ट ऐसा था कि रिशापण बहुत मुश्किल से अंदर जो साइड विंडो है उसे तोड़ते हुए बाहर की तरफ निकले स्थानिय लोगों ने इसकी मदद की यह पूरा इंपेक तक का यह जो पूरा एक एरिया है जो पिलर है जो यहां पर बैरिक जो पिलर लगावा था रोड के किनारे पे वो पूरी तरीक से तूटा लेकिन परवन सबसे पहले हम आपको बता दे कि इंसिदेंस साकिरकार हुआ कैसे क्योंकि यह में रोड है जो कि रुड़की को करनेक दें ठीक सामने यानि जहां पर गटना गटी है यह पूरा एक पॉइंट है जो कि एक डाइवरिजन पॉइंट यहां पर जो रेलिंग है उनसे उनकी गाड़ी ठकराई लेकिन जब सौकी स्फीड में उनकी मसड़ीज गाड़ी आरही तो उसी दोराल यह जो नर्सम का एरिया है रुडकी का एरिया पढ़ता है रुडकी डिस्टिक के अंदर पढ़ता है यहाँ पर उनकी गाड़ी जो दिल्ली से रुडकी के तरफ अपने पैत्रिक घर जा रही थी अपने घर में जा रही थी उसी बीच तेज इंपक्ट के साथ रिशपपंद की आख लगी ऐसा प्राइमरिली रिशप्पंत ने डॉक्टर्स को बताया जो इंवस्टिगेटिंग टीम थी हाँ पर मौजूद उनको बताया ये गुरुकुल नारसन का एरिया है ये हरीद्वार के अंदर पड़ता है और रूड की डिस्टिक का ये एरिया है और यहाँ पर जैसे ही रिशप् इंपेक्ट के साथ उनकी गाड़ी टकराई और टकराने के बाद इंपेक्ट ऐसा हुआ कि जो डिली से रोड की आने वाला में रोड था उस पर जो बैरिकेट था वो पूरी तरिके शतिग्रस हुआ और ये वो साइट है जहां पर सबसे पहले जो तेज इंपेक्ट के साथ इंपेक्ट की गाड़ी जो की मर्सडीस ही वो टकराई और टकराने के बाद उस समय सब्सक्राइब जो आप चलके आए हो ये डिस्टेंस कम से कम 100 मीटर का दिखाई दिखाई दे रहा है तो क्या समझा जाए कि पहले इंपेक्ट के बाद गाड़ी 100 मीटर तक पलटती चली अब पवन हम आपको बता दें कि यह जो गाड़ी है वो टकराई दो जगह है पहली जगह जहां टकराई वो 50 मीटर के इंपेक्ट पर है और जो दूसरा एरिया है वो करीबन 1500 मीटर के इंपेक्ट पर होगा अब आपको सीधा तस्वीरों के जरी हम आपको दिखाएं कि यह उस जो में एरिया है यह रुड़की जाने वाला रोड है दिल्ली से रुड़की जाने वाला रोड है और इसी रोड पर जैसे गाड़ी पॉची उस गाड़ी का इंपेक्ट थी तेज़ हुआ कि यहाँ पर जो यह पूरा यह साइड बैरिकेट है जो कि जो डिवा्ट